Hello and welcome my dear students, I am Prakriti Kapoor and I welcome you on my channel We Assist You Kapoor. आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Class 6 की adventures with grammar and composition. आपकी grammar book new learning to communicate की ही सीरीज है ये adventures with grammar and composition. इसके हम ऑलरेडी 22 चैप्टर्स कवर कर चुके हैं। आज हम यहाँ पर बात करेंगे ट्वेंटी थर्ड चैप्टर की, जो कि है पंक्चुएशन। पंक्चुएशन ये एक बहुत ही अच्छा चैप्टर है और पंक्चुएशन जिसे हिंदी में कहा जाता है विराम चिन्ह। तो पंक्चुएशन यहाँ पर हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है, प्राइवेट नो विजिटर अलाउड। अब देखो यहाँ पर जो है कुछ सिंपल बात लिखी हुई है, इसमें कोई क्वेश्चन मार्क कोई फुल स्टॉप नहीं लगा हुआ है। लेकिन यहाँ पर देखो इसने क्या किया, इसने प्राइवेट के आगे क्वेश्चन मार्क लगा दिया, नो विजिटर अलाउड। ठीक है, तो इसने क्या किया, यहाँ पर पंक्चुएशन लगा के उसकी मीनिंग में चेंज कर दिया। जैसे कि आपने अक्सर बस के स्कूल, स्कूल वाली बस पे देखा होगा, लिखा रहता है सावधान बच्चे हैं, है ना। तो अब इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है। एक तो अगर आप सावधान बच्चे हैं लिख देंगे तो उसका मतलब हो जाएगा कि बच्चे जो अंदर सब हैं वो सावधान खड़े हैं या काफ़ी केयरफुल हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा कॉमा लगा के या सावधान के बाद कॉमा लगा के थोड़ा सा एक पॉज देते हो तो इसका मतलब हो जाता है कि जो पीछे से आने वाले लोग हैं उनको कहा जा रहा है सावधान रहिए, गाड़ी में बच्चे हैं इसलिए आपको थोड़ा सा केयरफुल होने की ज़रूरत है। तो पंक्चुएशन का ये यूज़ होता है। अगर आप पंक्चुएशन नहीं यूज़ करते तो बात का अर्थ का अनर्थ हो सकता है, बात कुछ और बन सकती है। तो इसीलिए पंक्चुएशन का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर हमारे सामने कुछ चीज़ें लिखी हुई है, हम इसको पढ़ते हैं और समझते हैं कि पंक्चुएशन क्या होता है। What is the difference between first sign and the second second sign? मतलब पूछा जा रहा है कि फर्स्ट साइन और सेकेंड साइन के बीच में क्या अंतर है। Well, the first board says you are not allowed to go in because it's somebody's private property. अब यहाँ पर देखो, इसमें लिखा हुआ है कि किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी है और आपको अंदर जाना अलाउड नहीं है, है ना। But with a few punctuation change, grammar changes a sign to say that it is not a private property and people can visit. और जैसे ही उसने यहाँ पर बात तो वही लिखी हुई है, लेकिन उसने जो है यहाँ पर जैसे ही पंक्चुएशन चेंज कर दिया, जैसे ही उसने कुछ यहाँ पर साइंस लगा दिए, इसका मतलब ये हो गया कि भाई ये किसी, यहाँ पर लिख दिया प्राइवेट क्वेश्चन मार्क, प्राइवेट है क्या, फिर लिखा हुआ है नो विजिटर अलाउड, नहीं नहीं प्राइवेट नहीं है, आप विजिटर को अंदर भेज सकते हैं। तो यहाँ पर उसने बस पंक्चुएशन का चेंज किया और बात का क्या मतलब बन गया है, ठीक है। We use punctuation marks to divide our writing into smaller units. हम पंक्चुएशन मार्क्स, मार्क्स का इस्तेमाल इसलिए करते हैं कि जो हमारा जो पूरा पैराग्राफ है, जो सेंटेंस है, उसको हम लोग थोड़े से छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दें। So the meaning is clear to the reader, जिससे कि अर्थ जो है साफ समझ में आ सके। If you don't use punctuation marks correctly the sentence may not convey the meaning intended. अगर हम पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो पंक्चुएशन मार्क्स के बगैर जो हमारा सेंटेंस होता है उसका सही मीनिंग नहीं आता और उसका बात का कुछ और मतलब भी निकल सकता है।
We use various punctuation marks used in writing some of them are हम बहुत सारे पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल करते हैं क्वेश्चन मार्क जो कि ऐसा दिखता है कॉमा जो कि ऐसा दिखता है ब्रैकेट जो कि ऐसा दिखता है फुल स्टॉप इस तरीके से दिखता है एक्सक्लेमेशन मार्क ऐसा नज़र आता है कोलन दो डॉट्स होते हैं इन्वर्टेड कॉमा इस तरीके का डबल और सिंगल होता है। और one of the above full stop question mark and exclamation marks are called end marks तो फुल स्टॉप क्वेश्चन मार्क और एक्सक्लेमेशन मार्क्स जो होते हैं, ये सबसे सेंटेंस के एंड में इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ लिखा हुआ है फुल स्टॉप क्या होता है, हम उसके बारे में पढ़ेंगे। Full stop is used to show the end of the declarative और इंपेरेटिव सेंटेंसेस अब देखो, कोई भी सेंटेंस है जो हमें कोई फैक्ट्स बता रहा है या कोई सिंपल सी बात बता रहा है तो उसके एंड में फुल स्टॉप लगा के हम बता देते हैं कि भाई सेंटेंस यहाँ पर खत्म हो गया है। Full stops are also used in some abbreviations full stop का इस्तेमाल कभी कभी शॉर्ट फॉर्म्स में भी किया जाता है, जैसे कि यहाँ पर ए एम में किया गया पी एम में किया गया right optionally in some abbreviation such as in titles कई बार टाइटल्स में जैसे mister Mrs doctor U S A इस तरीके के भी वर्ड्स में पंक्चुएशन मार्क्स फुल स्टॉप का इस्तेमाल किया जाता है। Optionally between initials of the names जैसे कि कहते हैं ना शॉर्ट टर्म रख बाल गंगाधर तिलक बीजी तिलक तो यहाँ पर हमने क्या लगाया? फुल स्टॉप लगाया एस एम सिन्हा तो यहाँ पर फुल स्टॉप लगा लगा के हम लोग नाम को भी इस तरीके से इंडिकेट करते हैं। क्वेश्चन मार्क्स का इस्तेमाल कहाँ पर होता है? We use question marks at the end of the questions तो आपको पता ही है कि हम क्वेश्चंस पूछते हैं क्लास में क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। Have you seen the Golconda Fort और क्वेश्चन मार्क लगाया कि क्या तुमने गोलकोंडा फोर्ट देखा है? तो क्वेश्चन मार्क हमें क्वेश्चन पूछने के लिए वो करता है और हमें पता चल जाता है कि ये क्वेश्चन है। Who is that man कौन है वो आदमी? तो क्वेश्चन मार्क लगा के हमने दिखा दिया कि ये क्वेश्चन था। Exclamation mark we use this marks after exclamatory sentences और इंटरजेक्शंस मैंने आपको बताया था, पढ़ा भी है हमने एक्सक्लेमेटरी मार्क्स जो है इंटरजेक्शन के साथ यूज़ होते हैं। ठीक है, अब एक्स इंटरजेक्शंस क्या होते हैं? जब हम फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं how beautifully she sings तो ये क्या है हमारी फीलिंग है फीलिंग के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगता है। वाओ अलास आउच इन सब वर्ड्स के साथ एक्सक्लेमेशन मार्क्स का इस्तेमाल किया जाता है। कॉमा अब हमें देखना है कि कॉमा का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं। Comma has numerous uses in English only a few of them are listed here तो कॉमा के बहुत सारे यूजेस होते हैं, लेकिन हम यहाँ पर कुछ पढ़ेंगे, जैसे कि फ़र्स्ट है टू सेपरेट वर्ड और group of words in a list अगर हमें ग्रुप ऑफ़ वर्ड्स जो हैं दिए गए हैं और उन्हें हम अलग अलग करना चाहते हैं तो हम करेंगे। जैसे we went to went to Shimla Delhi and Kolkata तो हमने क्या किया, तीन जगह के नाम है ना तो ये दोनों एक साथ आ रहे थे तो थोड़ा सा कॉमा लगा के हम हल्का सा पॉज देते हैं। Grandma bought a kilo sugar a bag of rice a dozen of oranges and some milk तो उसने इतनी सारी चीज़ें खरीदी हैं थोड़ा थोड़ा कॉमा से हमने उसे क्या कर दिया है पॉज लेके अलग अलग कर दी है बात, ठीक है? टू एड्रेस पीपल लोगों को एड्रेस करने के लिए भी हम कॉमा का यूज़ करते हैं, जैसे let us eat grammar चलो खाते हैं ग्रामा तो यहाँ पर कॉमा का यूज़ हुआ है। Mum can I go out to play mummy, क्या मैं बाहर खेलने जाऊँ? तो मामा, मम के बाद जो हमने कॉमा लगाया। To separate question tags question tags को सेपरेट करने के लिए, जैसे कि you haven't seen this movie before have you जैसे हम क्वेश्चन टैग्स वो होते हैं जब हम पूरा क्वेश्चन पूछ लेते हैं, पूरी बात कह देते हैं, उसके बाद लास्ट में एक छोटा सा क्वेश्चन लगा देते हैं, जैसे तुमने ये मूवी नहीं देखी देखी है क्या? तो यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर कॉमा लगा के have you का इस्तेमाल किया है। To separate interjection and direct quote interjection तो डायरेक्ट कोट को सेपरेट करने के लिए, जैसे grandma said I know that man तो हम जैसे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीचेस यूज़ करते थे ना, कि इन्वर्टेड कॉमा में उनकी कही हुई बात को हुबहू लिखने के लिए इन्वर्टेड कॉमा में लिखते थे तो उसी तरीके से हम यहाँ पर कॉमा का इस्तेमाल करते हैं इन्वर्टेड कॉमा का, और उससे पहले हम यहाँ पर कॉमा यूज़ करते हैं। To set apart the words that are not essential in the meaning of the sentence but give additional information ऐसे सेंटेंसेस के लिए जो बेसिकली uh, एक सेंटेंस में कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रही है पर इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। G T is the kindest robot in the world लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया दो कॉमा लगा दिया और बीच में लिख दिया है अकॉर्डिंग टू मी तो मेरे हिसाब से तो अगर आप मेरे हिसाब से नहीं भी बताते तो भी सेंटेंस पूरा था और चल जाता, लेकिन हमने उसको बोला। Please don't throw away my old books I beg you तो हमने क्या किया, यहाँ पर please don't throw away my old books यहाँ पर बात खत्म हो जाती है, लेकिन हमने कॉमा लगा के आई बेग यू भी लगा दिया, जिससे सेंटेंस का कोई खास डिफरेंस नहीं आया बट हाँ एक छोटा सा पॉज लेके हमने एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दी। Colon a colon can be used to introduce a list of items अगर हम एक लिस्ट बताने जा रहे हैं तो हम उसके लिए कोलन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे for example I want to buy अब मैं खरीदना चाहता हूँ या चाहती हूँ क्या क्या खरीदना चाहती हूँ तो पूरी लिस्ट को हम लोग बताने के पहले कोलन लगा देते हैं। Some flowers a cake and some gifts second है direct speech but comma is usually preferred Mister Rao said देखो कभी कभी हम डायरेक्ट स्पीच में भी कोलन का यूज़ करते हैं, लेकिन वैसे कॉमा का ही इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ है inverted comma these marks are used to indicate the particular word spoken by someone जैसे कि इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल कब होता है? जब किसी ने हमसे जो बात कही, हम वही सेम टू सेम बात कह रहे हैं उसी के शब्दों में। तो हम इन्वर्टेड कॉमा का यूज़ करते हैं, जैसा कि हमने डायरेक्ट स्पीच के चैप्टर में पढ़ा था। अगर आपने वो चैप्टर नहीं देखा है तो आप मेरी ग्रा, grammar की Class 6 की प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। ब्रैकेट है ना? यहाँ पर we use bracket to insert information that is not essential to convey the meaning of the sentence but add an information. तो ब्रैकेट का इस्तेमाल ऐसी चीज़ों के लिए होता है जो एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन तो दे रही है पर इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। So if we skip the matter in the bracket we read the rest of the sentence it would make perfect sense. तो अगर जो जो भी चीज़ें ब्रैकेट में लिखी हैं हम इसे स्किप कर दें और पूरा सेंटेंस पढ़ें तो उसका मतलब भी पूरा पूरा आएगा।
ठीक है? Plus the text in the bracket would give you additional information और जो बात ब्रैकेट में लिखी जाती है वो एक आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देती है किसी चीज़ के बारे में। A list of irregular verbs is given at the back of the book ठीक है? सी पेज नंबर 124 तो यहाँ पर क्या कहा गया? एक बात कही गई बैक ऑफ़ द बुक और बैक ऑफ़ द बुक से तो अंडरस्टूड है कि आप बुक के पीछे जाके देखोगे लास्ट में देखोगे, लेकिन यहाँ पर पेज नंबर भी ब्रैकेट में दे दिया गया। The Thar desert is bordered by the Aravalli range on the east उसके बाद ब्रैकेट में लिखा है also called great Indian desert तो हमने क्या किया यहाँ पर? थार डेजर्ट वाले जो पूरा डिस्क्रिप्शन है वो कंप्लीट था, लेकिन हमने इसको इसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन भी दे दी कि इसको ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी माना जाता है या बोला जाता है। कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल हम कब करते हैं? तो पहला है टू बिगिन द सेंटेंसेस आपको पता ही है कि सेंटेंस की शुरुआत में फुल स्टॉप के बाद जब भी सेंटेंस शुरू होता है तो कैपिटल से ही शुरू होता है। सेकंड है when we write the pronoun जब हम प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं, नाम की जगह पर प्रोनाउन का यूज़ किया जाता है नाउन की जगह पर तो हम हमेशा जो है उसका यूज़ करते हैं प्रोनाउन आई के साथ। बेसिकली I कभी भी शॉर्ट में नहीं लिखा जाता। आई हमेशा कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। बहुत से लोग ऐसी गलती करते हैं तो ये गलती बिल्कुल मत करा करिए। To begin proper noun and adjectives from the form from them तो प्रॉपर नाउन को इस्तेमाल करने के लिए प्रॉपर नाउन होता है बेसिकली किसी का नाम। प्रॉपर नाउन्स एंड एडजेक्टिव्स दोनों के लिए जो है कैपिटल लेटर का इस्तेमाल होता है। और फोर्थ है to begin direct quote direct quote जब हम लिखते हैं ना इस तरीके से इन्वर्टेड कॉमा के अंदर तो मैंने आपको समय बताया था कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो पहला वर्ड होता है वो हमेशा कैपिटल से लिखा जाता है। Apostrophe to show the position of for example apostrophe आपका ये वाला एक एक कॉमा होता है, ये किसी चीज़ के अधिकार को शो करने के लिए, जैसे ग्रामाज हाउस ग्रामा का घर, ठीक है बॉयज़ टॉय बॉय का खिलौना। In contradictions for example haven't don't है ना इट्स तो यहाँ पर जो है हम लोग सॉरी कॉन्ट्रैक्शन कॉन्ट्रैक्शन मतलब शॉर्ट में लिखना। तो जैसे have not को हमने हैवेंट लिख दिया, है ना? तो यहाँ पे ओ को स्किप करके हमने क्या कर दिया? इन्वर्टेड कॉमा लगा दिया, जिसे हम अपोस्ट्रोफी इन्वर्टेड कॉमा नहीं, जिसे हम अपोस्ट्रोफी कहते हैं। To show plural of the singular letters singular letters का प्लूरल दिखाने के लिए, जैसे कि टू टीज दो टी है ना? राइट फाइव थ्रीज तो यहाँ पर हम इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर हमें एक एक्सरसाइज दी हुई है, जो मैंने आपके लिए कर दी है, फिर भी मैं इसको एक बार बोल देती हूँ। Rewrite the following sentences with punctuation marks in capital letter whatever necessary. John said, come to me and I'll teach you. तो यहाँ पर हमने क्या किया है? जॉन का पहले तो जे कैपिटल कर दिया है सेड कॉमा फिर इन्वर्टेड कॉमा में come to me and I will teach you full stop भी लगाया एंड में। सेकंड है some people like Bhagat Singh sacrifice their life for their country for the country some का एस बड़े से होगा some people like Bhagat Singh नाम है ना तो दोनों कैपिटल से होगा। Sacrificed their lives for the country full stop भी लगाना बिल्कुल नहीं भूलना है। नेक्स्ट है Govinda want Wants story books, pen, pencils, eraser and school bags. तो Govinda Govinda wants story books, comma pens, comma pencils, comma erasers and school bag, full stop. Next है Gandhi ji said where there is love there is life. तो गांधी जी का जी कैपिटल होगा, गांधी जी सेड, फिर इन्वर्टेड कॉमा में हम लिखेंगे क्योंकि उनकी कही हुई बात को हूबहू लिखने के लिए इन्वर्टेड कॉमा में लिखा जाता है। फिर इन्वर्टेड कॉमा जैसे ही लगाते हैं पहला लेटर कैपिटल से होता है तो वेयर, फिर डब्ल्यू कैपिटल से होगा और फिर लास्ट में एक फुल स्टॉप लगाना बिल्कुल नहीं भूलना। Shreya told her father, please let me give away some clothes, toys and books to the children who need them. Shreya told her father, तो श्रेया का एस कैपिटल से होगा, please let me give away, uh, some clothes, comma, toys and books to the children who need them. ठीक है, प्लीज़ के बाद भी हमें कॉमा लगाते हैं, ठीक है, और इसके बाद हम यहाँ पर, अ, एक चीज़ और यहाँ पर करेक्ट कर लेते हैं। Let me do it for you. तो प्लीज़ के बाद हमने क्या करा, यहाँ पे कॉमा लगा दिया, प्लीज़, ये आ गया हमारा कॉमा। और अब उसने जो बात बोली है उसकी बात को हम लोग हूबहू लिखने के लिए यहाँ पर एक इन्वर्टेड कॉमा का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर हमने लगाया एक इन्वर्टेड कॉमा यहाँ और एक इन्वर्टेड कॉमा क्लोज लगा दिया हमने एंड में इस तरीके से, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Rewrite the following sentence, following joke with the proper punctuation marks. तो मैंने आपके लिए कर दिया है, जैसे कि यू, अ, जहाँ जहाँ पे ज़रूरत थी वहाँ पर मैंने कर दिया है। जैसे young Somu was talking to his elder brother, young Somu was talking to his elder brother, ठीक है। अ, अब यहाँ पर हमने क्या किया, फुल स्टॉप लगा के इसने, अ, इन्वर्टेड कॉमा में लिखा Dada why don't you take a ladder to school, full stop, inverted comma close और क्वेश्चन मार्क भी लगाया है यहाँ पे, ठीक है, जो कि ऊपर नहीं लगा हुआ था वो हमको करना है। His brother was surprised, full stop, फिर इन्वर्टेड कॉमा में why should I take a ladder to school, question mark और inverted comma close. He asked Somu, full stop, question mark, uh, उसके सॉरी इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है you need a ladder because mother told me you are in high school now, comma inverted comma close, replied Somu और फुल स्टॉप। ठीक, ये देखते हैं हम एक्सरसाइज सी हमारी क्या कह रही है। In the following story there are several punctuation marks और इन पंक्चुएशन, अ, एरर्स हैं जिनको हमें सही करना है। तो जिनको जिनको मैंने अंडरलाइन किया है उसको अंडरलाइन करके ऊपर सही लिख दिया, आपको वैसे ही करना है। जैसे यहाँ पर राजू में आर कैपिटल से होगा, यहाँ पर सिस्टर्स में अपोस्ट्रोफी एस होगा, यहाँ सडनली का एस कैपिटल से होगा, राजू का आर कैपिटल से होगा। I am so terrified inverted comma में लिखा जाएगा। This is good lesson for you, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, ये इन्वर्टेड कॉमा में होगा, तो इन्वर्टेड कॉमा यहाँ स्टार्ट तो किया गया था पर एंड नहीं किया गया, तो एंड किया और यहाँ पर कॉमा लगा दिया। तो इस तरीके से आप इसे कर लीजिएगा। और यहाँ पर हमारा चैप्टर 23 भी कंप्लीट होता है। I hope कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और, अ, सब्सक्राइब करिएगा और वी असिस्ट यू Kapoor मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। Thank you so much and stay blessed. God bless you.